नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। यह हमारा खास प्रोग्राम है न्यूज़ रूम, जिसमें हम चर्चा करने जा रहे हैं कि भारत और सऊदी अरब की जो नज़दीकियां हैं वो पिछले कुछ सालों में बहुत ज़्यादा गहरी हो गई हैं। दोनों देश एक दूसरे के भले के लिए कार्य कर रहे हैं, एक दूसरे देश में इन्वेस्ट कर रहे हैं। सऊदी अरबिया भी बहुत ज़्यादा भारत के करीब आ गया है और इस तरह से सऊदी अरब और भारत की इतनी खास दोस्ती होने की वजह से अब भारत की जो छवि पाकिस्तान ने गैर इस्लामी करके जो बर्बाद की थी, अब वो भी बहुत अच्छी हो रही है। पूरे दुनिया में भारत का डंका बज रहा है। वहीं जब पाकिस्तान की बात आती है तो पाकिस्तान इस समय एक तरह से हर देश में केवल मांगने के लिए कुछ ना कुछ जाता है और उसको बहुत ज़्यादा वो आर्थिक संकट का सामना कर रहा है। ऐसे में रमज़ान का महीना है और ऐसे में जो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं वो एक बार फिर से सऊदी अरब पहुंच चुके हैं। पाकिस्तान की कंगाली के बीच प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ सऊदी अरब के दौरे पर हैं। रमजान के पवित्र महीने में सऊदी अरब पहुंचे शहबाज शरीफ ने प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकात भी की है। पाकिस्तान और सऊदी अरब ने एक संयुक्त बयान जारी किया है जिसमें 5 अरब डॉलर के निवेश के पहले पैकेज को देने में तेजी लाने की सहमति जताई गई है। सऊदी अरब ने पाकिस्तान को आर्थिक मदद देने का कोई ठोस वादा नहीं किया है। इससे पहले सऊदी अरब ने वादा किया था कि वह पाकिस्तान की आर्थिक रूप से मदद करेगा। इमरान खान सरकार के सत्ता से बाहर जाने के बाद यह सऊदी प्रिंस और पाकिस्तानी प्रधानमंत्री के बीच पहली मुलाकात थी। सऊदी अरब ने अभी निवेश की कोई जानकारी नहीं दी है, लेकिन पिछले साल पाकिस्तान के केयरटेकर पीएम अनवर अल हक काकर का ऐलान किया था कि सऊदी सरकार 2 से 5 साल के अंदर लगभग 25 अरब डॉलर का निवेश विभिन्न सेक्टर में करेगी। उन्होंने कहा कि सरकार निजीकरण की प्रक्रिया को फिर से शुरू करेगी। इस मुलाकात के दौरान सऊदी प्रिंस ने शहबाज शरीफ के को प्रधानमंत्री बनाने के लिए और उनको जो प्रधानमंत्री का पद मिला है उसके लिए बधाई भी दी है। काकर ने बताया था कि सऊदी अरब खनन, कृषि और सूचना तकनीक सेक्टर में निवेश करेगा। पाकिस्तान चाहता है कि सऊदी अरब और उनके देश के बीच निवेश बढ़ाया जाए। सऊदी अरब ने पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने से बचाने के लिए अरबों डॉलर का लोन दे रखा है, पहले से ही उसको बहुत सारा पैसा भी दे रखा है। पाकिस्तान अब चाहता है कि सऊदी अरब लोन के अलावा उनके देश में निवेश करे।
लेकिन वह कोई ठोस प्लान नहीं दे पा रहा है। इसी वजह से पाकिस्तान में सऊदी अरब का निवेश रुका हुआ है। इससे पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था सुधरने का नाम नहीं ले रही है। पाकिस्तान में इस साल केवल करीब एक अरब डॉलर का विदेशी निवेश हुआ है। इसे पाकिस्तान की सरकार बढ़ाने के लिए सऊदी अरब की ओर उम्मीद के साथ देख रही है। वहीं पाकिस्तान के विपक्षी दलों ने शहबाज के दौरे को फेल करार दिया है। उन्होंने कहा है कि शहबाज शरीफ कटोरा लेकर गए थे, लेकिन कुछ भी नहीं हाथ लगा है। इसी बीच सऊदी प्रिंस ने शहबाज शरीफ को आश्वासन दिया है कि वह इस्लामाबाद का दौरा करेंगे। सऊदी अरब ने पाकिस्तान को यह भी कहा है कि वह भारत के साथ बातचीत को फिर से शुरू करें। यही नहीं, सऊदी अरब ने संयुक्त राष्ट्र के प्रस्तावों का जिक्र करके पाकिस्तान को करारा झटका दिया है। उन्होंने कोई भी तरह का जो भी संयुक्त राष्ट्र संघ में बात हुई थी उसका कोई भी जिक्र नहीं किया है और ऐसे में ये जान पड़ता है कि सऊदी अरब भारत के साथ किसी भी तरह की कोई दुश्मनी मोल नहीं लेना चाहता है। वहीं पाकिस्तान से उसके पुराने रिश्ते हैं, उसको बरकरार रखना चाहता है, लेकिन जो इस समय गहरी दोस्ती भारत और सऊदी अरब में चल रही है उसके साथ वह कोई भी समझौता नहीं करना चाहता है। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें Prabhasakshi के साथ। नमस्कार।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।